हेलो फिरेंट स्वागत है आप सभी का यूटूब चैनल टेक्निकल ब्रांच में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को एक ऐसे एप्लिकेशन के बारे में बता रहे हैं जिससे दोस्तो यदि आप अपने मुबाइल के स्क्रीन को यदि लॉक कर देते हैं तो आपका जो पासवर्ड है हर मिनट मिनट पर दोस्तो चेंज होता रहेगा जि हाँ दोस्तो यदि आपके फोन का लॉक कोई एक बार देख लेता है कि आपके स्क्रीन का लॉक क्या है तो वह लॉक स्क्रीन आपका एक मिनट के बाद में आपका चेंज हो जाएगा जी हाँ दोस्तो हर मिनट पर आपका जो screen lock का password है वह change हो जाएगा वह lock का जो भी password आएगा वह सरिफ आपको पता रहेगा सामने वाले व्यक्ति को कुछ भी नहीं पता चलेगा कि यार इसके phone का क्या lock है यदि एक बार कोई आपके phone का lock जान भी जाता है तो अगले मिनट में आपका जो phone का lock है दोस्तो चेंज हो जाएगा तो दोस्तो इस तरीके का यदि आप भी अपने phone के screen lock पर password लगाना चाहते हैं जाते हैं कि आपका phone कोई आपके सीवा ना खोल पाए तो इस वीडियो को दोस्तो मिस मत कीजिएगा पूरा देखिएगा एक बार इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो आपको यह पता चल जाएगा तो दोस्तो जैसे मनवेश करते हुए करते हैं वीडियो के start मेरा नाम है विनोध और आप देख रहें यूट्यूब चैनल टेकनिकल ब्रांच दोस्तो इस ट्रिक को यूज करने के लिए सबसे पहले आप इस वीडियो को यहां से लाइक कर दिजे और साथी साथ यहां पे share का बटन है इस share के बटन से अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share कर दिजे और अभी तक आप लोग ने हमारे चैनल टेकनिकल ब्रांच को subscribe नहीं किये हैं तिस लाल रंग के subscribe बटन को दबाके चैनल को subscribe कर लिजे और उसी के बगल में एक छोटी सी प्यारी सी घंटी का बटन है इस घंटी के बटन के आपको click कर कर all के उपर में click कर देना है ताकि हम जो भी वीडियो बनाए उसका notification आपको सबसे पहले मिल सके और साथी साथ दोस्तों यहां पे comment box है इस comment box में आना है और यहां पर दोस्तो को यहां से like करता हूं और यहां से दोस्तों हट देता हूं इतना सा छोटा सा काम आप हमारा प्लीज करें दोस्तों तो friend करते हैं वीडियो को start करने से पहले हम आपसे कहते हैं कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा पूरी setting समझिएगा उसके बाद ही आप इस application को use कर पाई और इस application का नाम क्या है सबसे पहले उसकी setting समझिए तो दोस्तों जैसे application open करेंगे तो कुछ इस परकार का इंटरफेस आएगा यहां पर आपको change security tab का option है इसके उपर में आपको click कर देना है जैसी click करेंगे तो यहां पर ऐसा option आएगा पहला option current time दूसरा option pin plus current time उसके बाद म plus minute pin only pin plus day समझ ये बातों को क्या है पहला option यानि कि crank time आपके phone में अभी देखे जितने time होते होंगे जैसे भी मेरे phone में 17 बज़ रहे है यानि 5 बज़ रहे है तो आपका जो lock होगा दोस्तों यही होगा 1700 यहां पर timing दिख रहा है ना यहां पर जो timing है वही होगा यदि आप crank time को choose कर लेते हैं तो आपके phone में जितना time होगा वही आपका लॉक होगा यदि आप इसको select करते हैं यहां पर pin plus crank time आपको चार option मिलेंगे दो option में आप अपना pin लगा सकते हैं जो भी आपका number हो और last में जो लिखा हुआ है crank time उसमें आपको जो 00 दीख रहा है last का option को लगा सक करते हैं उसी तरीके से यहां पर pin plus घंटे, pin plus minute, pin only, pin day आप समझी गया है कि आखिरेक है क्या लेकिन मैं आपको simple तरीके में बता देना चाहता हूं कि मैं यहां पर लगाना चाहता हूं crank time उसके लिए दोस्तों इस box पे click कर देना है जैसे click कर जिएगा तो यहां पर एक आप पर पहले यह देख लिजेगा कि question क्या है तो मैं यहां पर अपना question देख लिया हूँ मैं अपना recovery में अपना नाम लिखूंगा ताकि दोस्तों मैं भूल भी जाओं तो मैं अपने नाम से खोल सकूँ और यहां पर save कर दिना है तो friend उसके बाद यहां पर क्या है एक button है इस button को आपको simply on करना है back होना है और अब इस बटन पर आपको एक बाट टाइब कर देना है यहां से permission को आपको allow कर देना है अब आपका काम हो गया उसके बाद थोड़ा सा नीचे के और बढ़िये गात यहां पर और भी setting दी हुई है जैसे कि main setting दोस्तों यही पर है vibration enable sounds दूसरा timing को 24 घंटे format इने railway time लगा कर रखते हैं जैसे कि 12 बचते हैं तो 13 बचते हैं 14 बचते हैं 15 बचते हैं अब बहुत सो लोग एक से 12 बज़े तक कही time लगाते हैं यदि आप railway time लगाते हैं तो यहां पर देखिए format घंटे format का option है इस बटन को यदि आप on कर देते हैं तो आपक एक पहले लोग को खोला अब मैं यहां पर दिखा रहा हूं कि यहां पर एक लोग लग चुका है लोग नमबर क्या है आप देखिए one seven zero three मेरे लौक का नमबर है one seven zero three अब जैसे ही मैं यहां पर क्लिक करूंगा तो वыт सेवेज जी रोक का है देखिए जैसे ही मैंने one seven zero दाइल किया, मेरा लॉक खुल गया, मेरे फोन में दो लॉक लगे हुए हैं, एक पहले वाला और एक दूसरा वाला, तब पहले वाले लॉक को बंद कर सकते हैं, फिलाल मेरे फोन में दोनों लॉक चल रहा है, अब पहले वाले फोन का लॉक को बंद कर दीजेगा, दूसरा 1704 आप देखिए उस समय मैंने डाइल किया था 1703 अब यहाँ पर देखिए पहला लॉक पहले में खोल लेता हूं तेहाँ आप देखिए फिर लॉक लग गया अब यह लॉक नंबर है 1704 अब मैं यहाँ पर टाइप करूंगा 1704 टाइप करूंगा देखिए जैसी मैंने 1704 टाइप किया तो ही मेरा लॉक खुला इससे क्या होगा कि मान लिजे आपका कोई भी घर का वैक्ति या कोई भी दोस्त आपके लॉक को जान जाता है तो एक मिनट के बाद में उसका जो लॉक का वासवर्ड है वह चेंज हो और आपको पता रहेगा कि मेरा पासवर्ड क्या है क्योंकि दोस्तो आपका पासवर्ड यही रहेगा जितने आपके फोन में टाइम हो रहे हैं वही आपका पासवर्ड रहेगा तो है न कमाल का दोस्तो लॉक तो दोस्तो इसी जनकारी के बारे में हम आप लोगों से कर रहे अब रहागया बाद दोस्तो इस application का क्या कर इस application का नाम क्या है तो यह देखे दोस्तो यह application है जिसका नाम है screen lock time password इस application का link वीडियो के description में भी दे दिया हूँ यह तो प्ले स्टोर से तो आप डाउनलोड करी सकते हैं प्ले स्टोर में भी जाकर आप डाउनलोड कर लिजिए तो आई होब दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक करे चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को जिदो subscribe कर ले तब तक के लिए जाहें मिलेंगे अगले वीडियो में पका दिन सुगो